एजूकेशन जेट चैनल में आपका स्वागत है आपकी बेहट डिमांड तथा प्यार की कारण एजूकेशन जेट गड़ी तीवी का च्छाएं शुरू कर रखा है जो एससे यूपी टेट सीटेट सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह बहुत ही बेसिक से है तो ट तीन का हम क्या करते है पहाड़ा पढ़ते है टेबल तीन दुना छे यह हो गया हमारा छे अब हमको क्या करना है इसको गुड़ा करना है यह क्या है तीन अंक है इसमें तो सबसे पहले क्या करते है एक का चार में होगा तो एक चार होता है और फिर एक करने एक होता है एक बा करकर के लिखते हैं लेकिन इसके बाद क्या है एक स्थान हम छोड़ देते हैं यह क्या क्या एक से हमने किया तो इकाई वाला स्थान हमने छोड़ दिया अब हम दहाई वाले स्थान से लिखना सुरू करते हैं दो चौक आठ ठीक है फिर उसके बाद 2 एकन्य दो और 2 दुणा चार इस तरीके से किया हमने अब हमने क्या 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 दहाई के बाद हमको क्या करना है स्टाइगणा वाला स्थान लेना है तो फिर इसको भी हमने क्रॉस कर दिया अब 3 चौग 12 यहां हो जाएगा तो यह दूनों क्या हो तो फिर तीन चोग 12 और उसके बाद 3 एकन्य तीन और एक जो हासिल था वह तीन एच्छ हो गया और उसके बाद 3 दूना 6 यह इस तरीके से हो गया यहां पर आजाएगा चार और आठ है नौ हो जाएगा और उसके बाद किया दो दो चार दो छे हो गया उसके बाद किया होगा चार चार आठ और यह इस तरीके से जो है इसका आंसर आजाएगा अब नेक्ष देखते हैं 425 का अगर हम जीरो में गोड़ा करेंगे तो क्या होगा जीरो ही हो जाएगा अब चिंद नियम हम देखते हैं साइम का जो है रूल क्या होता है दुसरी संख्यावी धन है और उसको हम गुड़ा कर रहे हैं तो हमको धनी मिलेगा इसी तरीके से अगर एक धन है एक क्या है तो उसका गुड़न फल रिड़ात्मक मिलेगा इसी तरीके से अगर एक क्या है दोनों रिड़ात्मक का गुड़ा कर रहे हैं तो धनात्मक मिलेगा ठीक है तो इस तरीके से जो है यह होगा अब हम लोग देखतें जैसे दो क्या है दो भी धनात्मक है तीन भी धनात्मक है तो दो तीया क्या हो जाएगा छे हो गया ठीक है उसके बात एक धनात्मक है एक रिडात्मक पर क्या हो जाता है दो चौक आठ पहले लिख लिया और क्य यह क्छों डी रीडातमक चिन यहां लिए सब जब़ों सरी किशन दख लेते हैं यह दी रिडात्मक चिन सम बार आया है मतलब अगर द्रें ध場 ची दो भार आठbell vä। इस तरीके से अगर रिडात्मका चिन आज उनिन दो बार चार आइवा इस तरह क्छा जो तो इसका परड़ाम जो मिलता है, चिंड हो क्या मिलेगा, धनात्मक ही मिलेगा, और अन्यथा क्या होगा, रिडात्मक मिलेगा, अब हम इसकी बात कर लेते हैं, अब इसकी बात अगर हम करें तो क्या हो जाएगा, पहले इसको हम गुड़ा कर लेते हैं, तो 2, 3, 6, तो हमने ब 48, क्या होता है, माइनस माइनस का गुड़ा, प्लस हो जाता 48, और यह गुड़े, माइनस 3 हो जाएगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, 3,824, 3,12, और 14, माइनस 144, तो इसमें आप देखो, कि रिड कितने बार आया है, 1, 2, 3 बार आया है, यानि रिड आत्मक कितनी बार, 3 बार आया है, तो 3 बार आया, यानि अगर यह सम बार आयेगा, तो क्या होगा, यह धनात्मक इसका अंसर आता, लेकिन यह क्या है, रिड जो है, क्या है, विसम बार आया है, तीन बार आया है इसलिए इसका देखो आप जो परडाम आया है वो रिडात्मक आया है अब इसकी हम बात कर लेते हैं तो दो चौक आठ धनात्मक और रिडात्मक का यह हो गया इसी तरी कि इसको दोनों रिडात्मक है तो धनात्मक आ जाएगा तीन दूना छे यह आ गया हमार माइनस ठीक है अब यह देखो आठ्छक 48 माइनस का आ गया बुड़े माइनस पांच यह आ जाएगा अब देखो दोनों माइनस है तो क्या आ गया धनात्मक आ जाएगा और पांच का टेबल पढ़ेंगे पनोठे 40 चार कहरी हो जाएगा और पांच ओच 20 4, 240 आ गया तो यहां पी आप देखो क्यistoire रिदू रात्मक एक दो तीन चार रहा यानी संब्र रहा हाए हम ने बताएथा कि अगर रिदात्मक संब्र आता है तो उसका परदाम हमेजा थनात्मक आता है और अगर घुछ चार बांद्ध तो इस तरीके से यह हो गया, अब हम लोग देखते हैं संख्याओं का भाग कैसे करते हैं, हाँ तो हम देखते हैं संख्याओं का भाग यानि कि डिवीजन, तो नियम एक देखते हैं हम लोग क्या है, यदि अंस और हर के चिन्य क्या हो, समान हो, तो परिडाम हमेंसा क्या आता जैसे मैंने उसमें बताए था, अगर क्या होता है, गुडा करने में भी, अगर क्या होता है, दोनों क्या हो, सेम साइंग में हो, दोनों धनात्मक हों संख्या हैं, तो उनका गुडा करने पे भी धनात्मक मिलेगा, दोनों रिडात्मक हों, तो भी उनका गुडा करने पे धना मिलेगा और दोनों अगर चिन्न क्या हो रिडात्मक हो तो भी उसका परड़ाम धनात्मक ही मिलेगा और अगर दोनों क्या हो अलग-अलग हो तो रिडात्मक मिलेगा अब देखें आप उपर भी अगर क्या है अंस भी धनात्मक है और हर भी धनात्मक है तो धनात्मक मिलेगा जो आएगा परड़ाम, अगर अंस रिडात्मक है, हर भी रिडात्मक है, तो भी धनात्मक आएगा, और अगर अंस धनात्मक है, और हर रिडात्मक है, तो रिडात्मक आएगा, बताए था नहीं, यह अलग है, तो रिडात्मक होगा, यह भी क्या है, रिडात्मक और धनात्मक है तो तो इसलेतमक बात कर लिकार की जाएक इसके बाराट में है काट घाएगा एक धनातमक है एक रदातमक है हो जाएगा पहली बात तो जाएगा 2 दूना 4 माइनस 2 आया तो यह इस तरीके से हो गया अब उपर हगर है तो भी यह क्या हो जाएगा 5 माइनस 5 तो इस तरीके से यह होता है तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं अगर माइनस x बटे y है बराबर हगर है तो इसको हम x बटे minus y भी हो जाएगा और बदाबर minus x बटे y इस तरीके से भी हो जाएगा अब ये क्या है minus 6 बटे 3 है मैन funktion 23 अब हम लोग कुछ देख लेते हैं भाग में जैसे कुछ terms होते हैं तो अगर हमको 9 को भाग देना है दो से तो दो को हमने इहां लिखा, दो हमारा जो होता है, इसको हम बोलते हैं भाजक या डिवाइजर, जिससे भाग देते हैं, इसको भाजक बोलते हैं, जिसमें भाग देते हैं, ये नौ क्या है, इसमें हमको दो से भाग देना है, इसको भाज या डिविडेंट बोलते हैं, ठीक ह तो हम इसका हम क्या करेंगे इसका पहाड़ा देखेंगे दो चौव काट यहां एक बचा तो एक चुब बचता है उसको सेसफल बोलते हैं या रिमेंडर बोलते हैं और जितने बार जाता है दो चौव चार बार गया तो इसको बोलते हैं भागफल या कोशिंट बोलते हैं तो और इसमें अगर 9 को हम लिखें, 9 बराबर भाजक्या है, 2 गुड़े 4, बागफल 4 है, धन 1, तो 4 दुना 8, धन 1, कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, यानि हमारा ये इस तरीके से होता है, ठीक है, थैंक्स फर वाचिंग इस वीडियो, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि मैं इसी तरीके आपके लिखें अखली वीडियो देखा, आतकर।